हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? तो उठा लीजिए फिर से कॉपी और पेन, क्योंकि मैं आज यहाँ पर class 12 के लिए यूनिट 7 के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और कुछ इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स डिस्कस करने वाला हूं। तो बच्चों, मैं क्लास की स्टार्टिंग करने से पहले आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें बताने वाला हूं जो आपको बड़े ही ध्यान से सुननी है और आगे इंप्लीमेंट भी करनी होंगी। तो जैसा कि अभी आपका जो टर्म 1 है वो एंड हुआ है और टर्म 2 की होने वाली है स्टार्टिंग। तो बच्चों, यहाँ पर आपको एक छोटी सी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा फेस करने के लिए मिलेगी, और वो प्रॉब्लम ये है कि जैसे टर्म 1 है वो टोटली एमसीक्यू बेसिस पर था, लेकिन जो टर्म 2 है वो टोटली थ्योरी बेसिस पर है। तो यहाँ पर आपके सामने आने वाली जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना, वो ये हो जाती है कि टॉपिक्स को किस तरीके से, जो डेरिवेटिव पार्ट है उसे किस तरीके से हम प्रेजेंट करें, किस तरीके से लिखें। तो आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। आपको जिस तरीके से जो टॉपिक समझा दिया जाए, जैसे लिखवा दिया जाए, सेम उसी तरीके से पहले अपने नोट्स बनाने हैं और चीज़ों को प्रैक्टिस में लेकर के आना है, ताकि आने वाले टाइम में जब आप एग्जाम में इन चीज़ों को लिखो तो आपके जो मार्क्स हैं उनमें कोई भी कट ना मिले। तो चलिए स्टार्टिंग करते हैं एक शानदार टॉपिक से, जिसका अपना नाम है de Broglie hypothesis. तो बच्चों, बड़े ध्यान से आपको सुनना है। एक साइंटिस्ट हुए थे जिनका नाम है de Broglie. De Broglie ने यह बताया था कि जब भी कोई एक पार्टिकल या जब भी कोई एक मैटर मोशन में होता है तो वो ड्यूरिंग मोशन दो तरीके का नेचर शो करता है। वो कभी-कभी चलता है स्ट्रेट लाइन फॉर्म में, जिसे बोलते हैं हम पार्टिकल का रे नेचर, और बच्चों वही पार्टिकल कभी-कभी चलता है वेव्स की फॉर्म में, जिसे बोलते हैं उस पार्टिकल का वेव नेचर। तो de Broglie ने सबसे पहले तो हमें यह बताया कि जब भी एक मैटर या जब भी एक पार्टिकल होता है मोशन में, तो वो मोशन के टाइम पर कितने तरीके का नेचर शो करता है, जल्दी बताइए। दो तरीके का, एक रे नेचर और एक वेव नेचर। अब जैसे कि de Broglie ने हमें कह दिया कि पार्टिकल कभी-कभी तो चलता है रे फॉर्म में, तो इसे बोलते हैं पार्टिकल का रे नेचर, और कभी-कभी यही पार्टिकल चलता है किसकी फॉर्म में बच्चों, वेव्स की फॉर्म में, जिसे बोलते हैं पार्टिकल का वेव नेचर। कौन सा नेचर बोलते हैं बच्चों? Wave nature, wave nature. अब आपको ध्यान से देखना है, फिर जैसा कि आप सभी जानते हो, ये जो पार्टिकल है वेव्स की फॉर्म में चल रहा है। तो जब ये वेव्स की फॉर्म में चल रहा है तो इससे जनरेट होने वाली, इससे एसोसिएट होने वाली जो ये वेव्स है ना, इन्हें बोला जाता है de Broglie waves. क्या कहते हैं बच्चों इसे? De Broglie waves. फिर आप ये भी जानते हो कि जो वेव्स होती हैं उनकी अपनी सर्टेन वेवलेंथ भी होती है। तो डी ब्रोगली ने फिर हमें यह बताया कि इस पार्टिकल से जनरेट होने वाली जो ये वेव्स हैं, जिन्हें हमने de Broglie waves कहकर छोड़ दिया, इन de Broglie waves की जो अपनी वेवलेंथ होती है ना, उसे बोलते हैं de Broglie wavelength. और इस de Broglie wavelength को लैम्डा से तो रिप्रेजेंट किया जाता है और कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला होता है एच बाई पी। अब यहां पर आया हुआ जो एच है ये होता है प्लैंक्स कांस्टेंट। क्या होता है बच्चों? Planck's constant. और जो ये पी है, ये पी होता है लीनियर मोमेंटम, पी होता है लीनियर मोमेंटम। तो ये थी बच्चों de Broglie hypothesis. मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं, बड़े ध्यान से आपको सुनना है, फिर आगे चलकर हम इसे प्रूव भी करेंगे। डी ब्रोगली ने हमें बताया था कि जब भी कोई एक पार्टिकल या जब भी कोई एक मैटर मोशन में होता है तो मोशन के टाइम पर दो तरीके का नेचर शो करता है, जिनमें से पहला होता है रे नेचर और दूसरा होता है वेव नेचर। फिर इन्होंने कहा था कि जब पार्टिकल वेव्स की फॉर्म में चलेगा तो उससे जनरेट होने वाली जो वेव्स होंगी उन्हें कहते हैं हम de Broglie waves. और इन वेव्स की जो अपनी वेवलेंथ होती है उसे बोला जाता है de Broglie wavelength, जिसे कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास में बड़ा ही एक शानदार सा फॉर्मूला होता है जिसे lambda equals to H by P से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब आया हुआ एच यहां पर प्लैंक्स कांस्टेंट है और पी है लीनियर मोमेंटम। तो चलिए अब इस बात को हम प्रूव भी करते हैं कि वास्तव में ये चीजें होती हैं। देखिए इधर, तो मैं इसे करने वाला हूं अब यहां पर प्रूफ, तो बड़े ही ध्यान से आपको देखना है। पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से एक बहुत ही शानदार, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। देखिए इधर, तो चलिए बच्चों de Broglie hypothesis को यहां पर हम प्रूव करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हो, मैं इस बात को यहां पर लिखे देता हूं कि we know that जो फोटोन होता है उस फोटोन के पास अपनी कुछ एनर्जी होती है। तो मैंने बोला बच्चों कि we know that energy of each photon, energy of each photon, हर एक फोटोन की जो अपनी एनर्जी होती है ना, वो E इक्वल्स टू कितनी होती है, एच न्यू। लेकिन हम ये भी जानते हैं कि जो न्यू है ये होती है फ्रीक्वेंसी, और फ्रीक्वेंसी को लिखा जाता है सी बाई लैम्डा। तो मैं इस चीज को यहां पर और भी लिख सकता हूं, E equals to H C by कितना, लैम्डा। और ये मैंने मानकर छोड़ दिया है इक्वेशन नंबर 1।
हम यहां पर जिस पार्टिकल, जिस पार्टिकल का जिक्र करने वाले हैं वो पार्टिकल मैंने यहां पर फोटोन लिया है। क्या कौन सा पार्टिकल लिया है बच्चों? फोटोन लिया है। तो ये होगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन। लेकिन यदि मैं यहां पर थोड़ी देर के लिए ये मान लूं कि जो फोटोन है वो एक पार्टिकल है और फोटोन का अपना जो मास है मैं उसे थोड़ी देर के लिए यदि m मान लूं, तो बड़े ध्यान से आपको देखना है। मैंने यहां पर लिखा इस बात को कि if the photon, if the photon is considered, considered to be a particle, to be a particle, यदि मैं फोटोन को एक पार्टिकल की तरह ट्रीट कर लूं जिसका मास कितना है, मैंने लिखा इस बात को कि हैविंग मास स्मॉल एम, यदि मैं फोटोन को एक पार्टिकल की तरह ट्रीट करूं जिसका मास स्मॉल एम है, तो आपने बच्चों फिर एक आइंस्टाइन मास एनर्जी रिलेशनशिप पढ़ा है कि जब कोई एक एम मास का पार्टिकल लाइट की स्पीड से चलता है तो उसकी जो अपनी एनर्जी होती है ना वो E equals to M C square होती है। और ये मैंने मान ली है बच्चों यहां पर इक्वेशन नंबर टू, इक्वेशन नंबर 2। तो मैंने यहां पर जिस पार्टिकल, जिस मैटर का जिक्र किया जिससे जनरेट होने वाली de Broglie waves हमें कैलकुलेट करनी है, वो पार्टिकल है बच्चों फोटोन। तो मैंने सबसे पहले यहां पर फोटोन की एनर्जी को दो डिफरेंट वेज में लिखा। एक बार लिखा उसकी वेवलेंथ की फॉर्म में और एक बार लिखा मास एनर्जी रिलेशनशिप से। अब क्योंकि मेरे पास में एनर्जी की दो इक्वेशन है तो दोनों को इक्वेट करना तो बनता है। तो अब हम यहां पर फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड इक्वेशन के साथ में करते हैं इक्वेट। जब दोनों इक्वेशंस को करेंगे इक्वेट तो ये बन जाएगा H C by lambda, H C by lambda equals to बन जाएगा एम सी स्क्वायर। अब यहां पर इस सी से इसकी पावर कैंसिल होगी तो ये बन जाएगा बच्चों lambda equals to H by M C, lambda equals to H by M C. लेकिन आप ये भी जानते हो कि ये जो एम है ये है फोटोन का मास और सी है उसके चलने की स्पीड। आपको पता है किसी भी पार्टिकल के मास में जितनी स्पीड से, जितनी वेलोसिटी से वो चलता है, यदि उससे मल्टीप्लाई कर दें तो बन जाता है बच्चों पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम। तो यहां पर जो ये एम सी है ये बन जाएगा पी के बराबर और ये कहा जाएगा पार्टिकल का लीनियर मोमेंटम। मैं इस चीज को यहां पर लिख के देता हूं कि ये बन जाएगा लीनियर मोमेंटम। जब इस चीज को हम यहां इंप्लीमेंट करेंगे तो लैम्डा इक्वल्स टू आ जाएगा एच बाई पी। ये होती है de Broglie hypothesis जो प्रूव हो चुकी है। बड़े ध्यान से आपको देखना है, चीजों को समझना है। मैं जो यहां पर ये स्लाइड है इसे पांच सेकंड के लिए रोके देता हूं, आपको वीडियो पॉज करनी है और पॉज करने के बाद में सारी चीजों को नोट डाउन करना है। तो जल्दी से लिखना स्टार्ट कीजिए बच्चों फटाफट से। तो चलिए बच्चों अब हम यहां पर सॉल्व करेंगे कुछ न्यूमेरिकल्स। लेकिन न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने से पहले मैं यहां पर कुछ बेसिक पॉइंट्स आपको सिखाऊंगा, तभी आप इन न्यूमेरिकल्स को इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो आइए देखते हैं वो बेसिक पॉइंट्स क्या हैं।
बच्चों, जैसा कि मैं आप सभी को लास्ट वीडियोस में बता चुका हूं कि मान लीजिए ये है हमारे पास में एक मेटेलिक सरफेस। जब ये मेटेलिक सरफेस है तो इसके अंदर लार्ज नंबर में प्रेजेंट होंगे फ्री इलेक्ट्रॉन्स। मैंने केवल एक यहां पर बनाकर दिखा दिया। अब मैं इस मेटेलिक सरफेस में से इलेक्ट्रॉन्स को एमिट कराना चाहता हूं, तो इलेक्ट्रॉन्स को एमिट कराने के लिए हमें एक मिनिमम एनर्जी रिक्वायर होती है जिसे बोला जाता है वर्क फंक्शन। हम वर्क फंक्शन को W से रिप्रेजेंट करते हैं और कैलकुलेट करने का फॉर्मूला होता है एच न्यू नॉट। यहां पर न्यू नॉट होती है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। फिर आपको यह भी पता है कि जब ये इलेक्ट्रॉन निकल करके जाएगा तो जब ये निकलेगा तो इसके पास अपनी जो वेलोसिटी है वो मैक्सिमम होगी, जिसकी वजह से इसकी काइनेटिक एनर्जी भी मैक्सिमम होगी। तो इसकी एमिट होते वक्त जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है उसे कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला होता है H nu minus nu naught, H nu minus nu naught. फिर आपको यह भी पता है कि मान लो ये इलेक्ट्रॉन यहां से निकल करके गया, लेकिन मैंने यहां पर एक नेगेटिवली चार्ज प्लेट लगा दी, एक प्लेट यहां पर प्लेस कर दी जिसको मैंने नेगेटिव पोटेंशियल प्रोवाइड कर रखा है और उसे वी नॉट से रिप्रेजेंट किया। तो ये नेगेटिव पोटेंशियल इतना ज्यादा है कि जिसकी वजह से इलेक्ट्रॉन वापस मेटेलिक सरफेस पर पहुंच जाएगा। या यूं कह दो कि इस इलेक्ट्रॉन को निकलने से रोकने के लिए, मतलब एमिट होने से रोकना है, तो उसके लिए जो नेगेटिव पोटेंशियल रिक्वायर होता है उस नेगेटिव पोटेंशियल को स्टॉपिंग पोटेंशियल बोलते हैं। जब हमें स्टॉपिंग पोटेंशियल पता हो और इलेक्ट्रॉन की, एमिटेड इलेक्ट्रॉन की लिखनी हो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, तो उसके लिए हमारे पास में फॉर्मूला होता है बच्चों ई वी नॉट। ई होता है चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन और वी नॉट होता है यहां पर स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं बच्चों, पॉइंट्स तो और भी काफी सारे हैं, लेकिन जिस जिस पॉइंट की हमें रिक्वायरमेंट होगी उस पॉइंट को वैसे वैसे आपको बता दिया जाएगा। तो चलिए स्टार्टिंग करते हैं यहां पर अब पहले क्वेश्चन से। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो क्वेश्चन आपके लिए ये है कि two metals A and B have work function 4 electron volt and 10 electron volt respectively. बच्चों क्वेश्चन में बोला गया है कि हमारे पास में दो मेटल्स हैं ए और बी, जिसमें से मेटल ए के लिए वर्क फंक्शन है 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट और बी के लिए जो वर्क, वर्क फंक्शन की वैल्यू दी गई है वो है 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। फिर इन्होंने बोला है कि which metal has a lower threshold wavelength for the photoelectric effect, मतलब इन दोनों मेटल्स में से किस मेटल के लिए थ्रेशोल्ड वेवलेंथ की वैल्यू कम होगी। बड़े ध्यान से आपको देखना है। जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है हमारे पास में दो मेटल्स हैं, ये है ए और ये है मेटल बी।
मेटल ए के लिए जो वर्क फंक्शन है, जिसे मैंने डब्ल्यू ए से रिप्रेजेंट किया, वो दिया गया है बच्चों 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और मेटल बी के लिए जो वर्क फंक्शन है वो दे रखा है 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और इन्होंने ये पूछा है कि दोनों मेटल्स में से किस मेटल के लिए थ्रेशोल्ड वेवलेंथ, जिसे लैम्डा नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, इसकी वैल्यू मिनिमम किसके लिए होगी, जो मिनिमम वैल्यू होगी वो किसके लिए होगी, ए के लिए होगी या बी के लिए होगी। बड़े ध्यान से आपको देखना है। तो बच्चों जैसा कि आप सभी जानते हो, हमने वर्क फंक्शन का एक फॉर्मूला पढ़ा है एच न्यू नॉट। आपको यह भी पता है कि जो न्यू नॉट होता है वो सी बाई लैम्डा नॉट होता है। सी बाई कैसा होता है, लैम्डा नॉट। तो मैं इसे फिर से लिख सकता हूं W equals to H C by lambda naught, H C by lambda naught. अब एच भी कांस्टेंट है, सी भी कांस्टेंट होता है, तो यहां से हमें साफ साफ पता चलता है कि किसी भी मेटेलिक सरफेस के लिए जो वर्क फंक्शन होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है थ्रेशोल्ड वेवलेंथ के। तो जिस मेटल के लिए थ्रेशोल्ड वेवलेंथ ज्यादा होगी उसका वर्क फंक्शन कैसा होगा, कम। कैसा होगा, कम। अब आपको बताना है कि लैम्डा नॉट की वैल्यू किसके लिए मिनिमम होगी, किसके लिए मिनिमम होगी। तो आप सभी बता, आप सभी जानते हो इस बात को, यदि इसकी वैल्यू मिनिमम रखोगे तो डब्ल्यू कैसा होना चाहिए, मैक्सिमम। और मैक्सिमम किसके लिए है, बी के लिए। तो मेटल बी के लिए, मेटल बी के लिए जो यहां पर थ्रेशोल्ड वेवलेंथ होगी वो सबसे कम होगी। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन होगा या जो आंसर होगा वो होगा बेटा for metal B, for metal B. जल्दी से फटाफट से लिख लीजिए। तो चलिए बच्चों बात करते हैं यहां पर फिर से एक नए क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन आपके सामने है। अब क्वेश्चन में क्या कहा गया है मैं एक्सप्लेन करता हूं, सुनेंगे बड़े ध्यान से। क्वेश्चन में कहा गया है कि हमारे पास में दो फोटोसेंसिटिव सरफेस हैं, जिसमें से मान लीजिए जो पहले वाली सरफेस है वो है सरफेस 1 और जो दूसरे वाली सरफेस है मैंने उसे नाम दे दिया है सरफेस नंबर 2। अब पहले वाली सरफेस का जो वर्क फंक्शन है वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग W1 दिया गया है और दूसरे वाली सरफेस के लिए जो वर्क फंक्शन है वो W2 दे रखा है। फिर साथ में इन्होंने बोल दिया है कि यहां पर जो W1 है वो ग्रेटर है W2 से। फिर हमने क्या किया, इन दोनों ही सरफेसेस के ऊपर अल्ट्रावायलेट लाइट को इंसिडेंट किया है, तो दोनों ही सरफेसेस में से इलेक्ट्रॉन्स एमिट होंगे। तो पूछा यह गया है कि दोनों सरफेसेस में से किस सरफेस के एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स की काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम होगी। तो बच्चों बताइए जल्दी से, पहले आप आइडिया लगाइए कि कौन से मेटल के लिए, कौन से मेटल के लिए जो काइनेटिक एनर्जी वो मैक्सिमम होने वाली है। जल्दी से कमेंट करके हमें बताइए कि कौन से के लिए होगी।
देखिए इधर, जैसा कि आप सभी जानते हो जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनकी जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है उसे कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास में फॉर्मूला होता है एच न्यू माइनस डब्ल्यू। अब आपको यह पता है कि जो लाइट हमने यहां पर इंसिडेंट की है वो दोनों ही सरफेसेस के लिए सेम है। हमने इसके ऊपर भी अल्ट्रावायलेट लाइट इंसिडेंट की और इसके ऊपर भी। जब लाइट सेम है तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दोनों ही सरफेसेस के लिए सेम रहने वाली है, सेम रहने वाली है और एच कांस्टेंट रहता ही है। तो आप यहां से इस इक्वेशन को देख करके समझ गए होंगे कि एच, सॉरी, ये जो के है इसकी मैक्सिमम वैल्यू हमें तब मिलेगी जब W की वैल्यू कैसी होगी, मिनिमम। तो आप यहां पर देख पा रहे हो जब W होगा मिनिमम तभी होगा के मैक्सिमम, और W की वैल्यू मिनिमम है किसके लिए, सरफेस 2 के लिए। तो जो यहां पर सरफेस नंबर 2 है ना, ये फोटोसेंसिटिव सरफेस 2 है, सेकंड वाली है, उसके एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स की जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो होगी मैक्सिमम। तो चलिए बच्चों बात करते हैं फिर से एक नए क्वेश्चन के लिए, और क्वेश्चन इस बार क्या कहता है बड़े ही ध्यान से सुन लीजिएगा। क्वेश्चन में बोला गया है कि light of frequency 7.21 into ten to the power fourteen hertz is incident on a metallic surface. मतलब हमारे पास में एक मेटेलिक सरफेस है जिसके ऊपर हमने 7.21 into ten to the power fourteen hertz की लाइट इंसिडेंट की है। फिर इन्होंने आगे बोला है कि electron with a maximum speed of 6 into ten to the power 5 metre per second are ejected from the surface. मतलब जब हम उस मेटेलिक सरफेस के ऊपर इतनी फ्रीक्वेंसी की लाइट को इंसिडेंट कराते हैं तो जो उसमें से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन्स हैं, एमिटेड इलेक्ट्रॉन्स हैं, उनकी maximum speed 6 into ten to the power 5 metre per second है। तो आगे पूछा गया है कि what is the threshold frequency for the photoelectric emission of electron. तो बताइए जो यहां पर ये फोटो इलेक्ट्रिक एमिशन हुआ है उसके लिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या रही होगी। तो देखिए बच्चों, जैसा कि क्वेश्चन में कहा गया है कि जो लाइट है जो हमने मेटेलिक सरफेस के ऊपर इंसिडेंट की है उसकी फ्रीक्वेंसी 7.21 into ten to the power fourteen hertz है। अब जो इलेक्ट्रॉन्स मेटेलिक सरफेस में से एमिट हुए उनकी मैक्सिमम वेलोसिटी जो दी गई है वो है 6 into ten to the power 5 metre per second. और पूछा गया है कि यहां पर थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोले तो न्यू नॉट की वैल्यू कितनी होगी। अब आप सभी एक छोटी सी बात जानते हो, जब किसी मेटेलिक सरफेस के ऊपर, मान लो एक मेटेलिक सरफेस है, इसमें यहां है ये फ्री इलेक्ट्रॉन, जब हम एक लाइट को इंसिडेंट कराते हैं, ये लाइट फोटोन है, तो इसमें से जो एमिट होने वाला ये इलेक्ट्रॉन है इसकी जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है इसे कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास में एक फॉर्मूला होता है K max equals to H nu minus nu naught होता है बच्चों।
लेकिन बात करते हैं यहां पर हमें फ्रीक्वेंसी नहीं दी गई है, तो फिर आपने एक फॉर्मूला और भी पढ़ा है, क्योंकि जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन है अब उसकी आपको जो निकलने की मैक्सिमम वेलोसिटी है वो पता है, तो आपने एक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के लिए फॉर्मूला पढ़ा होगा हाफ एम वी मैक्स का स्क्वायर, हाफ वी मैक्स का स्क्वायर, और ये मैंने इक्वेशन नंबर यहां पर 2 मान ली। अब क्योंकि यहां पर ये जो मैंने इस एमिटेड इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी है उसे दो डिफरेंट फॉर्मूले से रिप्रेजेंट किया। ये जो पहले वाला फॉर्मूला है ये फ्रीक्वेंसी और थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बेसिस पर है, और दूसरा वाला जो फॉर्मूला है ये इसकी काइनेटिक एनर्जी को बताता है in form of mass and velocity. तो यहां पर मैं इन दोनों इक्वेशंस को इक्वेट कर सकता हूं। तो मैंने लिखा सीधे सीधे कि अब आप मेरे कहने से फर्स्ट को इक्वेट कर दीजिए सेकंड इक्वेशन के साथ। जब ये दोनों इक्वेशन हम इक्वेट करेंगे तो ये बन जाएगा बच्चों हाफ एम वी मैक्स का whole square, sorry V max का स्क्वायर, और इक्वल्स टू में बनेगा H nu minus nu naught. अब यहां पर जो सारी वैल्यूज दी गई हैं उन्हें हम पुट करेंगे, तो पुट करने के बाद हमें मिलेगा क्या, ये हो जाएगा वन बाई टू एम है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जिसकी value nine point one into ten to the power minus thirty one होती है। वी मैक्स कितना दे रखा है बच्चों, इतना, तो इसे यहां पर पुट कीजिए, ये हो जाएगा six into ten to the power five, इसका होल स्क्वायर करना है। अब जो एच होता है, एच होता है आप सभी जानते हो कि जो उसकी वैल्यू होती है, जो एच है उसकी वैल्यू जो होती है वो होती है six point six into ten to the power minus thirty four, minus thirty four, और ये हो जाएगा न्यू माइनस न्यू नॉट। अब न्यू आपको दे रखा है कितना, सेवन पॉइंट टू वन, मैं इस वैल्यू को यहां पर लिखे देता हूं seven point two one into ten to the power fourteen, और माइनस कर देंगे न्यू नॉट। अब इस वैल्यू को आप यहां से सॉल्व करेंगे और सॉल्व करने के बाद फाइनली जो भी आपका आंसर होगा वो ही करेक्ट ऑप्शन होगा। और बच्चों जो भी ऑप्शन आए उसे हमें कमेंट, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं ताकि हम जज कर सकें जो आंसर आपने बताया है वो सही है या गलत। तो चलिए बच्चों बात करते हैं फिर से एक नए क्वेश्चन के लिए। इस बार क्वेश्चन में क्या कहा गया है बड़े ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन में बोला गया है कि the photo electric cut off voltage in a certain experiment is 1.5 volt. मतलब किसी एक सर्टेन एक्सपेरिमेंट के अंदर जो कट ऑफ वोल्टेज है वो कट ऑफ वोल्टेज की वैल्यू दे रखी है 1.5 वोल्ट। फिर इन्होंने बोला है कि what is the maximum kinetic energy of photo electrons emitted. तो बताइए उस एक्सपेरिमेंट के अंदर जो एमिट होने वाले इलेक्ट्रॉन्स थे उनकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी। तो जैसा कि क्वेश्चन में कट ऑफ वोल्टेज जिसे हम we not से रिप्रेजेंट करते हैं उसकी वैल्यू 1.5 वोल्ट दे रखी है और पूछा यह गया है कि वहां पर उस एमिटेड इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी।
तो बड़ी सिंपल सी बात है, मैं आपको बता भी चुका हूं बच्चों कि जब स्टॉपिंग पोटेंशियल दे रखा हो और काइनेटिक एनर्जी पूछ ली जाए तो काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट करने के लिए हमने एक फॉर्मूला पढ़ा है कि जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होती है वो ई वी नॉट के बराबर होती है, और यहाँ पर ई जो होता है वो होता है चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो आइए वैल्यूज पुट करते हैं। अब ई की जो वैल्यू होती है वो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen, और जो वी नॉट है उसकी वैल्यू दे रखी है आपको कितनी, 1.5। अब इसे सॉल्व करके अपना आंसर आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों बात करते हैं फिर से एक नए सवाल की। सवाल आपके सामने है, लेकिन इस बार कमाल की बात यह होगी कि ये जो सवाल है ना तो मैं इसे समझाने वाला हूं और ना ही इसे सॉल्व करवाने वाला हूं। ये सवाल आपको खुद ही सॉल्व करना है और सॉल्व करके जो भी आंसर आए वो हमें कमेंट करके जरूर बताना है। ये सवाल है आपके लिए। अब हम बात करेंगे फिर से एक नए सवाल की। अब नया सवाल क्या है सुन लीजिए बड़े ध्यान से। इस बार कहा गया है कि the threshold frequency of a certain metal is 3.3 into ten to the power fourteen hertz. मतलब हमारे पास में कोई एक मेटल है, उस मेटल के लिए जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है उसकी वैल्यू 3.3 into ten to the power fourteen hertz आपको दे रखी है। फिर इन्होंने आगे कहा है कि if the light of frequency 8.2 into ten to the power fourteen hertz, मतलब जिसके लिए थ्रेस, जिस मेटल के लिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी की वैल्यू दे रखी है उस मेटेलिक सरफेस के ऊपर यदि हम 8.2 into ten to the power fourteen hertz की, मतलब इतनी फ्रीक्वेंसी की लाइट को इंसिडेंट करा दें तो वहां पर एमिटेड इलेक्ट्रॉन के कट ऑफ पोटेंशियल को हमें फाइंड करके बताना है। तो देखिए बच्चों बड़े ही ध्यान से सुनना है। जैसा कि क्वेश्चन में दिया गया है मेटेलिक सरफेस के लिए जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है जिसे हम न्यू नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं उसकी वैल्यू दे रखी है 3.3 point three into ten to the power fourteen hertz, और इन्होंने कहा है कि उस मेटेलिक सरफेस के ऊपर हमने जो लाइट इंसिडेंट की उसकी वैल्यू दे रखी है बच्चों कितनी, 8.2 into ten to the power fourteen hertz. तो बताना यह है कि जो एमिटेड इलेक्ट्रॉन होंगे उनके लिए कट ऑफ पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होगी। बड़े ध्यान से आपको देखना है। मान लीजिए यह है हमारे पास में एक मेटेलिक सरफेस, इसमें है ये प्रेजेंट फ्री इलेक्ट्रॉन। इस मेटेलिक सरफेस में से इलेक्ट्रॉन्स को यदि बाहर निकालना है तो हमने क्या काम किया, लाइट इंसिडेंट की। अब लाइट की जो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है न्यू नॉट वो दे रखी है इतनी, लेकिन मैंने जो इसके ऊपर लाइट इंसिडेंट की है उसकी फ्रीक्वेंसी इतनी दे रखी है। तो इसमें से जो ये एमिट होने वाला इलेक्ट्रॉन है ना, इस इलेक्ट्रॉन की, इस इलेक्ट्रॉन के लिए आपको स्टॉपिंग पोटेंशियल फाइंड करना है। तो मैं यहां पे दो बातें कहूंगा।
हमने एमिटेड इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को कैलकुलेट करने के लिए एक फॉर्मूला पढ़ा है बच्चों, H nu minus nu naught, nu minus nu naught, जिसे मैंने यहां पर इक्वेशन नंबर वन मान करके छोड़ दिया। फिर आपने ये भी पढ़ा है कि यदि आपको एमिटेड इलेक्ट्रॉन की मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी लिखनी हो किसके बेसिस पर, स्टॉपिंग पोटेंशियल के बेसिस पर, तो के मैक्स के लिए एक फॉर्मूला और होता है ई वी नॉट। तो यहां पर ये काइनेटिक एनर्जी के लिए दो इक्वेशन हैं। अब दोनों ही इक्वेशंस को इक्वेट तो हम कर सकते हैं। तो मैंने सीधे बोला बच्चों कि आप मेरे कहने से इक्वेशन फर्स्ट को इक्वेट कर दीजिए इक्वेशन सेकंड के साथ। जब ये दोनों इक्वेशंस को आप इक्वेट करोगे तो कहानी कुछ इस तरीके से बनेगी, E V naught equals to H nu minus nu naught. अब आप चाहो तो यहां से इस ई को यहां पर भी लिख सकते हो। तो यहां से जो स्टॉपिंग पोटेंशियल है वी नॉट, उसके लिए अब आप करिए यहां पर सारी वैल्यूज को पुट कर दीजिए। तो जो एच होता है उसकी न्यूमेरिकल वैल्यू होती है six point six into ten to the power minus thirty four. बात करते हैं ई की, तो ई होता है चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसकी वैल्यू होती है one point six into ten to the power minus minus nineteen. बात करते हैं यहां पर न्यू के लिए, तो न्यू की वैल्यू दे रखी है बच्चों कितनी, ये दे रखी है eight point two into ten to the power fourteen. Minus करेंगे न्यू नॉट, जिसकी वैल्यू दे रखी है कितनी, three point three into ten to the power fourteen. अब इसे आप सॉल्व करेंगे, सॉल्व करके जो भी आपका आंसर आएगा वो आपको कमेंट करके बताना है, ताकि हम जज कर सकें जो आंसर आपने फाइंड किया है वो करेक्ट है या इनकरेक्ट। और बच्चों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल Kapil Physics Classes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स।